नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं संपूर्णा आपके साथ। बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी की सड़सठवीं प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा का प्रश्न पत्र आज लीक हो गया। ऐसा बताया जा रहा है कि परीक्षा के प्रारंभ होने से ठीक 15 मिनट पहले क्वेश्चन पेपर वायरल हो गया। 150 क्वेश्चंस ऐसे थे जो पूरी तरीके से वायरल हो गए। बाद में जब मैच कराया गया तो सारे के सारे क्वेश्चंस मैच हो गए, जिसके बाद छात्रों के तरफ से अलग-अलग जगहों पर जमकर हंगामा भी काटा गया। आयोग ने इस बाबत निर्णय भी लिया है कि आगे की कार्रवाई कैसे होगी, लेकिन अब बिहार में राजनीतिक पार्टियों की तरफ से लगातार प्रतिक्रियाएं निकलकर सामने आने लगी है और बिहार के वर्तमान नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने इस बाबत ट्वीट किया है और एक बार फिर से बिहार सरकार पर जोरदार हमला किया है। क्या कुछ कहा है तेजस्वी यादव ने अपने ट्वीट के जरिए, किस तरीके से उन्होंने नीतीश कुमार की सरकार को एक बार फिर से एक फेलियर सरकार बताया है, पहले आप उनके पूरे ट्वीट को देखिए। तेजस्वी यादव ने ट्वीट कर लिखा है कि बिहार के करोड़ों युवाओं और अभ्यर्थियों का जीवन बर्बाद करने वाले बिहार लोक सेवा आयोग का नाम बदलकर अब बिहार लोक पेपर लीक आयोग कर देना चाहिए। आपको बताएं कि बिहार लोक सेवा आयोग की सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न पत्र आज परीक्षा आरंभ होने से लगभग 15 मिनट पहले वायरल होने की बात करते हुए राज्य के कई केंद्रों पर छात्रों ने हंगामा किया। आरा, patna, वैशाली, औरंगाबाद, सीतामढ़ी सहित कई परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा के बाद छात्रों ने कहा कि सभी वायरल प्रश्न पत्र परीक्षा में मिले प्रश्न पत्र से मैच कर रहे हैं। इस संबंध में आयोग के संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि विभिन्न टीवी चैनलों पर प्रश्न पत्र लीक होने की सूचना प्रसारित की गई। मामले को लेकर आयोग के अध्यक्ष आर के महाजन ने जांच के लिए आयोग की तीन सदस्यीय टीम का गठन किया है। जांच दल 24 घंटे के भीतर अपना रिपोर्ट देगी। इसके बाद आयोग इसके बाबत निर्णय लेगा। आयोग के अनुसार बीपीएससी की ओर से सभी परीक्षा केंद्रों पर दंडाधिकारी पुलिस बल की उपस्थिति में सील प्रश्न पत्र उपलब्ध कराया जाता है। इसे परीक्षा केंद्रों पर वहां प्रतिनियुक्त स्टैटिक दंडाधिकारी की उपस्थिति में परीक्षा प्रारंभ होने के आधा घंटा पूर्व सील प्रश्न पत्र खोलने की अनुमति होती है। परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थियों की एक घंटा पहले चेकिंग करते हुए प्रवेश करा दिया जाता है। आधा घंटा पहले परीक्षा कक्ष में आवंटित सीट पर अभ्यर्थी को बैठाया जाता है। किसी भी स्टूडेंट को परीक्षा प्रारंभ होने के पश्चात परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाता है। किसी भी स्टूडेंट एक एवं वीक्षक का परीक्षा केंद्र के अंदर मोबाइल ले जाना भी वर्जित है। बीपीएससी की परीक्षा बेहद कड़ाई में की जाती है, इसको लेकर कई तरह के नियम कानून भी लागू किए जाते हैं, लेकिन एक बार फिर से बिहार में बीपीएससी के क्वेश्चन पेपर्स लीक हो गए। ऐसा कहा जा रहा था कि एग्जाम शुरू होने से ठीक 15 मिनट पहले ही क्वेश्चन पेपर वायरल हो गया। जब टीवी चैनलों पर प्रसारण दिया गया तब जाकर आयोग को इस बात की भनक लगी। हालांकि आयोग की तरफ से तीन सदस्यीय टीम का गठन किया गया है। इस बाबत आयोग आगे की कार्रवाई जारी रख रही है। 24 घंटे के भीतर रिपोर्ट सौंपी जाएगी, इसके बाद आयोग का निर्णय निकलकर सामने आएगा। लेकिन तेजस्वी यादव ने एक बार फिर से bihar के एजुकेशन सिस्टम पर सवाल उठाए हैं, बीपीएससी पर सवाल उठाए हैं और कहा है कि bihar के युवाओं और स्टूडेंट्स के साथ लगातार खिलवाड़ किया जाता है, उनके फ्यूचर के साथ लगातार जो है इस तरीके का बर्ताव किया जाता है जो कि बिल्कुल असहनीय है। और बिहार लोक सेवा आयोग का नाम बदलकर अब बिहार लोक सेवा पेपर लीक आयोग कर देना चाहिए। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।